अस्सलाम वालेकुम, सब कैसे हैं? ठीक ठाक। मैं हूं आपका होस्ट राना बॉबी। आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि हमें नॉन कस्टम गाड़ियां जो हैं वो बाई करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, उनकी क्या वजूहात हैं कि ये इतनी सस्ती वो क्यों हैं, आखिर क्यों इतनी बीस बीस लाख वाली गाड़ी जो है हमें दो लाख तीन लाख में वो सेल करके चले जाते हैं। इसका क्या रीज़न हो सकता है? इसका रीज़न यही है कि नॉन कस्टम उनका कस्टम पे नहीं हुआ हुआ था, इसलिए वो उनको नंबर प्लेट नहीं लगती, जिसकी वजह से वो रजिस्टर नहीं होती, वो इसलिए वो सस्ती होती है, क्योंकि गवर्नमेंट को उसकी फ़ीस जो है ना वो नहीं पे हुई होती, इसलिए वो नॉन कस्टम में आती है। स्मगलिंग गाड़ियाँ होती हैं वो, जिनकी वजह से वो उनकी प्राइसेस जो होती हैं ना वो लो होती है, ठीक है। और उनके लेने के क्या नुकसान हैं, क्या फ़ायदे हैं, वो आज मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा डिस्कस करूँगा। जो हमारे भाई इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह ऐसी वीडियो, इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँगा। नॉन कस्टम गाड़ियाँ जो हैं वो लेने से पहले आपको ये बात मेरी गौर से सुन ले कि नॉन कस्टम गाड़ी अगर आपने बाई कर ली है, बीस लाख वाली गाड़ी जो है आपको तीन लाख में, दो लाख में, ढाई लाख में, जितने में भी वो देकर जाते हैं, ठीक ठीक है, आपने बाई कर ली, वो आप तक पहुंचा देंगे। पहुंचाने के बाद वो लोग क्या करते हैं कि वही गाड़ी जो आपको दी हुई होती है वो नॉन कस्टम वालों को कॉल कर देते हैं कि हमने ये गाड़ी फलां बंदे को सेल कर दिया है इस टाइम, ठीक है। नॉन कस्टम वाले आपको फ़ोन करेंगे और आप आपके घर तक आ जाएंगे और वो गाड़ी आपसे वो ले जाएंगे, ठीक है। अगर आपने उस गाड़ी का कस्टम पे करना भी हुआ तो उसका कस्टम इतना ज़्यादा है कि इंसान पे ही नहीं कर सकता, ठीक है। ये बहुत बड़ी हमारी बेवकूफ़ी है कि हम नॉन कस्टम गाड़ी जो है ना वो ख़रीदें, ठीक है। हाँ, अगर आप कोई जानने वाला है, कोई बेस आपकी है नॉन कस्टम में, फिर आप ख़रीद सकते हैं, ठीक है। ऐसे एरा वगैरह आप बिल्कुल भी ऐड फेसबुक पे देख के, ओएलएक्स पे देख के उनसे कांटेक्ट मत करें, ठीक है। नहीं तो आपको अपने पैसों से हाथ धोना पड़ेगा, क्योंकि ये लोग फराड करते हैं। तो दोबारा आपको गाड़ी दे के वही गाड़ी जो होती है नॉन कस्टम वालों से फिर वो वही बाई कर लेते हैं उनसे, ठीक है। समझ लें कि आपने जो पैसा दिया हुआ था आपका वो किसी काम नहीं आएगा, बेकार गया, ठीक है। आप सोचते रह जाएंगे। आप असल में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग खुद लालच में आ जाते हैं कि यार ये इतनी बड़ी गाड़ी है, सस्ते में मिल रही है, मैं यहाँ चलाता रहूँगा, चलती रहेगी, लेकिन नहीं चलेगी फिर भाई। ओएलएक्स पे आपने देखें कितने ऐड लगे हुए हैं, फेसबुक पे कितने ऐड लगे हुए हैं नॉन कस्टम वाली गाड़ियों के कि हम बाई कर लेते हैं, लेकिन पहुंच जाती है, आप चला लेंगे। जब भी वो आपसे वो राब्ता करेंगे नॉन कस्टम वाले, वही कंप्लेन करेंगे जिनसे आपने बाई की हुई होगी, ठीक है। तो मेरे भाइयों, नॉन कस्टम गाड़ी जो है ना वो आप मत बाई करें, ठीक है। होश कोशिश करें बाई हैंड गाड़ी लें जो आपके नज़दीक इर्द गिर्द कहीं सेल हो रही हो। ऑनलाइन जो होती है ना, ऑनलाइन से ज़्यादातर जो है ना वो फ्रॉडी है, इससे बचें। मेरी ये यही गुजारिश है आप लोगों से, ठीक है, इन फ्रॉडियों से बचें। ये फ्रॉडिये जो होते हैं ये सिर्फ बैठे इसलिए ही होते हैं, काम धंधा इनको कुछ करना नहीं होता, लोगों के पैसे पे ये लोग जो है ना नज़र रहती है इनकी, ठीक है। तो वीडियो मेरी यहीं तक थी, तो प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए ला, लाऊंगा और आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं, मैं आपके लिए वो, वो वीडियो कोशिश करूंगा कि वही वीडियो आपके लिए लाऊं। ओके, अल्लाह हाफिज़।